हिसार में किसानों के समर्थन और सरकार के द्वारा लागू किये गए तीन क्रिशी काले कानून को रद्द करने की मांग को लेकर विभेन संगचन भी आ गया है आपको बता दे कि हिसार में संयुक्त किसान मोर्चा के बैनर तले किसानों के साथ साथ वेभेन संगठनों ने भारत बंद के तहट लगू सचिवाल्य के बाहर मुख्य मार्ग पर धरना लगाते हुए गांधी वादी तरीके से अपना विरोध जताया अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी लीगल सेल के प्रदेश चेर्मेन एड्वोकेट लाल बहादुर खोवाल ने बताया कि किसानों का ये आंदोलन पूरी तरह से शांती पूरुक रहा और दोपहर बारा से तीन बजे तक रास्ता जाम करते हुए बंद को सफल बनाया गया इस दोरान रागीरों को फल वित्रित करते हुए आंदोलन में समर्थन मांगा गया और पुलिस कर्मचारियों को भी फल वित्रित किये गए बंद के दोरान पुलिस को किसी तरह की परिशानी नहीं आने दी गई साथ ही रागीरों को सही रास्ते से जाने के लिए प्रेरित किया गया एड्वोकेट खोवाल ने का कि कॉंग्रेस पार्टी पूरी तरह से किसानों के साथ है और जब तक तीनों काले कृशी कानूनों को वापस नहीं लिया जाता तब तक कॉंग्रेस का हर सिपाही किसानों के साथ कंदे से कंधा मिला कर अपना सही योगव समर्थन करेगा आज जिस तरह से किसानों ने आवान किया था कि 12 बज़े तीन बज़े तक हम रोड जाम करेंगे उसी कड़ी में कॉंग्रेस पार्टी ने भी हमारी राष्टे अध्यक्सा सोनिया गांधी जी हमारे पिले नेता राउल गांधी जी पर मारी परदेस अध्यक्सा युससवी अमारी बैन कुमारी सहल्जा जी ने भी आवान किया है कि हम किसानों का समर्थन करेंगे उसी कड़ी में हम लोग याँ इकठे हुए और संक्षन भी सभी संक्षनों के लोग यहाँ जी इकठा हुए अभी हम प्रंट यहां जाएंगे रोड के उपर और एक धर्ना देंगे रोड जाम करेंगे लेकिन उसके साथ ही साथ हम जो लोग आने जाने वाले हैं जो यात्री हैं उनको किसी तरह की प्रिशानी नहों उनको बाक्यादा हम फुरूट खिलाएंगे उनको रस्ता दिखाएं अगर कोई essential services का कोई मामला है कोई ambulance है कोई दूद वाला है कोई मरीज है कोई और किसे तरह कोई प्रिशानी वाला व्यक्ति उसको अराम से उसके गंतवय तक उचाएंगे उसको लेकर के जाएंगे उनको रस्ता दिखाएंगे किसी को प्रिशानी नहों बाक्यादान को फू कानून आए और जब प्रजाने आम जन्ताने किसानों ने जब उसके खिलाब को यवाज उठाई तो अंग्रेजी सरकार ने भी वो कानून वापिस लिए यह बात कल संसद में उठाई गई लेकिन हमारे मानियक्रिशी मंतरी का ब्यान सुन करके उनकी बात उनका संसद में ब के दालीखाली हो तो is तुसमें हम काला क्या बता हैं की ट्रीश इने से एक पुर्जा तंतर में सरकार पारजय के लिए बनाई जाती है लेकिन पुरा देश सड़कों पर देश आवाज उठा रहा है पर सरकार के बिल्कुल nutक नहीं रहा है ये बड़ी हैरानी की बात है एक सविधान की धजिया उड़ाई से यही है मक्सद के जुए तो एक फर्वरी को बजट पेस किया गया है उसके विरोध में है और जो हमारे 200 से 300 जो किसान जो चेल में डाल दिये गए जो बिना किसी जिनकी कोई गलती नहीं थी वो तो उठा संदू जैसे लोग हैं जिन्होंने हमारे त्रिंगे जंदे का अपमान किया था हमारा प्लिस परसासन से हम यह सवाल पूछना चाहते हैं कि क्या प्लिस परसासनी इतना कमजोर हो गया कि वह भी तक दीप संदू को ढूंड नहीं पा रहे हमारे जो आई टी हैं हमारी जो बढ़ताने काम किया उसके उपर कोई करवाई नहीं हो रही हम यही करना चाहता है कि अगर करनी है तो उनके उपर करो जोंड़ों इस देश को डुबो दिया एक और चिताने चाहूंगा 26 जनवरी ने जी जो घटना होई उसमें सभी लोग किसानों से सवाल पूछ रहे हैं हर मेडिया किसानों से सवाल पूछ रहा है हर बात का नागरिक किसानों से सवाल पूछना चाहता है मैं गैरा हूँ कि सवाल किसानों से मत पूछो, सवाल दिंगे परसास हन्स उसके पुछो नियक में प Lindsay की लेगे दिया गया जब कि सारा मुटा कर दिया गया हर चीज के ऊपर खिसानों को चिंदा फ्यारा दिया गया जब कि पुलिस वाले बिल्कुल आज रहे गे और रास्ते में आर्मी की च्छावनी पड़ती है जी फुरूट से खिसान गाजिया पार्शी हो गए गए ना सब रास्ते में चूना आ जिस है जनता में यही सिंदेश लेना चाहा है के भाई किसान को अमिस्टा से सुक शान्ती और देश की बलाई के लिए आग गे रहे हैं और आग गे गिरेंगे और यह जो दर्म जात्ती और काश्क्यादार पर बाटती है नहीं दूख्रे को इंसे पच्छके रहे एसे ही ल जोती गादन वोल्ड-class catering, centrally air-conditioned, lush green lawns, state-of-the-art lightning, a perfect venue for wedding, launching and parties, Raj Gharana and Jyoti Garden, a JBD Banquets Enterprise.